नितिका लगातार इस मामले ते स्यासी प्रतिकरम सामने आ रहे ने पर जिनना सेंसिटिव मुद्धा है इस वेले इसनू शायद मनुखता ते पंजाबियत दे एंगल तो ही समझन दी जरूरत है ते उससे एंगल तो समझने होया तमाम इना गतिविदिया ते रोक लगण दी जरूरत है बजको देखो जदो इह मामला सामने आया सिच्वेशन आउट ओफ कंट्रोल होई उस तो बाद ही जड़े ट्वीट आने शिरू होगे सी राजनी थी इस ते गर्मागी बीचे पी ने लगा तारामादमी पार्टी नो करेंदी कोशिश किती कि पट्याला दे बोट कंट्रोल है दिल्ली तो नहीं चलना चाहिदा पर हुन पक्वंतमान वलो पंचाब दे मुख मंत्री वलो इस ते ट्वीट किता गया ते किया है कि डीजीपी दे नाल गालबात हो गई है ते फिलहाल जड़े हालात ने उसनों जड़े सही करन दी पूरी कोशिश किती जारी है ते फिलहाल हालात जड़े ने ठीक भी हो गया ने उनना वलो क्या गया है नाली उनना ने कहे कि किसे नूबी आसी आलाव नहीं करांगे कि पंचाब दे हालात बिगाडे जान ते इस सिचुएशन ते पूरा कंट्रोल जड़ा है ओहो कर लिया गया है देखो सिक फो जो कि गुर्पतवंद पन्नो वो लोग काफी देर पहला ये एलान किता गया सिगा कि हर्याना देविच 29 तरीक नो आसी खालिस्तान दिविस्ट बना वागे इसा एलान काफी दिन पहला कर दिता गया सि जिस तो बाद जड़े खालिस्तानी विरोधी ने या कह सकते है कि जाने कि बी तरीक नो आइलान किता गया सि नौ दिन सिगे पुलिस चौनदी था इस सिचुएशन नो पहला तो ही कंट्रोल कार सकती सी पर तुसी देख्या कि हालात किनने बेकाबू जड़े ने ओपट याला दिविच होगे सिगे फिलहाल पामे किया जा रहे कि लो भी हवाई फाइरिंग किती गई सी पर होर भी कई इंसिदेंट जड़े सामने आये ने चायो पत्रावदा होए या फिर आसी देख्या जिस तरह क्लाश होए पुलिस कर्मिया नो जड़िये सटा लगिया ने उसनो लेके देखना होगा कि पुलिस दी की कारवाई जड़ लेकिन पंचाब दे मुकमंत्री कह रहे ने कि फलहाल जड़े हालात ने ओ ठीक हो गए ने ते डीजी पी दिनाल उनना ने गलबात भी किती है ते उनना ने किया कि किसे नो भी पंचाब दे हालात बिगाड़न नहीं दिते जानगे जी